तो दोस्तों फाइनली बॉलीवुड के शेर साहब बन चुके हैं अब बॉक्स ऑफिस के लिए योद्धा। यानी कि भाई sidharth malhotra की आने वाली मच अवेटेड फिल्म YODHA का ट्रेलर आज जारी किया जा चुका है हर एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर धर्मा प्रोडक्शन के द्वारा। तो भाई कैसा है YODHA का ये ट्रेलर, कैसा लग रहा है इस फिल्म का मेकिंग, क्या हो सकती है इस फिल्म की कहानी, क्या इस फिल्म के ट्रेलर को देखने के बाद मैं ये बातें आप लोगों से कह सकता हूं अपनी जुबानी कि मचाएगा मचाएगा ये योद्धा बॉक्स ऑफिस पर आकर मचाएगा, बोले तो क्या तहलका। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नरेंद्र और मैं आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं हमारे चैनल यानी कि VIRAL NEWS JUNCTION में। तो दोस्तों काफी दिनों से YODHA का रिलीज डेट टल रहा था, टल रहा था, टल रहा था और भाई उन टलते हुए रिलीज डेट को देखने के बाद दिल में इस बात को लेकर खलबली मची हुई थी कि क्या sidharth malhotra की ये फिल्म भी ओटीटी प्लेटफॉर्म पर जाने वाली है, क्या इस फिल्म का मेकिंग इतना कमजोर है कि भैया इस वजह से इस फिल्म का रिलीज डेट बार-बार टाला जा रहा है, या फिर इस फिल्म को सही टाइम पर करण जौहर सिनेमा घरों में लेकर आना चाहते हैं। तो भाई इन सभी सवालों का जवाब आज इस फिल्म के इस लाजवाब शानदार जबरदस्त एनर्जी से भरपूर ट्रेलर के माध्यम से दी जा चुकी है दुनिया को कि भैया इस बार योद्धा बॉक्स ऑफिस पर आएगा और एक योद्धा की तरह बॉक्स ऑफिस पर छा जाएगा। मेरे भाई क्या ट्रेलर है मेरू, मतलब क्या ट्रेलर। ट्रेलर को देखने के बाद मैं आप लोगों से एक बात कह सकता हूं कि भैया इस ट्रेलर को देखकर हम इसमें कहीं कोई खामी कमी नहीं निकाल सकते मेरे भाई। यानी कि इस फिल्म के ट्रेलर के माध्यम से ये बात क्लियर हो रही है कि भैया फिल्म की कहानी भी बहुत ही शानदार होने वाली है, पैट्रोटिक होने वाली है, देशभक्ति से परिपूर्ण होने वाली है और उसके बाद भैया इस फिल्म का मेकिंग भी बहुत ही जबरदस्त लेवल पर किया गया है। इस फिल्म में आपको एक से बढ़कर एक गाने भी सुनने को मिलेंगे और उसके साथ भैया इस फिल्म में आपको sidharth malhotra का एनर्जेटिक एक्शन वाला अवतार भी देखने को मिलेगा मेरे भाई। यानी कि भैया इस ट्रेलर के माध्यम से हमें यह बात बताने की कोशिश की जा रही है कि भाई sidharth malhotra का बचपन से इस फिल्म में यह सपना रहता है कि वो भी अपने पापा की तरह एक योद्धा बने। यानी कि भैया इस फिल्म में रोनित रॉय जो हैं वो उनके पापा का किरदार निभा रहे हैं जो कि एक सोल्जर हैं और भाई sidharth malhotra भी अपने पापा की ही तरह एक जबरदस्त सोल्जर बनकर इस देश के लिए अपना सब कुछ लुटाने की कोशिश करने वाले हैं। और भाई वो इस ट्रेलर के माध्यम से ये बात दिखा भी रहे हैं कि वो अपना सब कुछ देश के नाम कर चुके हैं। लेकिन इसी ट्रेलर में हमें कुछ ऐसे सीक्वेंस दिखाए जाते हैं जिसके माध्यम से ये बात समझ में आ रही है कि भाई इस फिल्म में उनके साथ कुछ ऐसा होगा जिसकी वजह से उनका कोर्ट मार्शल होगा, उनको फौज से बाहर निकाल दिया जाएगा और वो फौज से बाहर निकलने के बाद क्या बागी बन जाएंगे, क्या वो देश के खिलाफ कदम उठाने लगेंगे। यानी कि भैया ट्रेलर के अंत में हमें वो प्लेन हाईजैक वाला सीक्वेंस देखने को मिलता है जिसमें यह बात बताने की कोशिश की जा रही है कि ये जो प्लेन हाईजैक हुआ है ना, इसे sidharth malhotra ने किया है। यानी कि भैया फिल्म की कहानी में काफी ट्विस्ट एंड टर्न है, उसके साथ भैया इमोशन जो है वो भर भर कर है, रोमांस भी Shahrukh Khan वाला है सेनोरिटा, और उसके साथ भैया एक्शन की हम क्या बात करें और डायलॉग्स तो एक से बढ़कर एक है। तो दोस्तों वाकई में कंप्लीट पैकेज है ये फिल्म, जिसको देखकर हम ये बात कह सकते हैं कि भैया ये YODHA लोगों का दिल बॉक्स ऑफिस पर आकर जरूर जीतेगा। तो दोस्तों आप अपने कमेंट के माध्यम से हमें जरूर बताइएगा कि आपको sidharth malhotra की आने वाली इस फिल्म यानी कि भैया YODHA का ये ट्रेलर कैसा लगा। इस ट्रेलर को देखने के बाद आपको ये लगता है ना कि भाई इस फिल्म के मेकिंग को भी बहुत ही बेहतरीन तरीके से किया गया है और भाई इस बार sidharth malhotra की इस फिल्म के साथ इंसाफ किया जा रहा है, क्योंकि भैया back to back sidharth malhotra की कई सारी फिल्मों को जब ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज किया गया तो भैया ऐसा लग रहा था कि कहीं sidharth malhotra के कैरियर को बर्बाद करने की कोशिश तो नहीं की जा रही है। और भाई जब तक इस फिल्म का रिलीज डेट बार बार टल रहा था तो भैया इस फिल्म को भी लेकर डर लग रहा था, लेकिन करण जौहर ने जो ये फैसला किया है sidharth malhotra के लिए, ये बिल्कुल सही है कि भाई इतने बड़े स्केल पर ये फिल्म बनी है तो भैया जनता इस फिल्म को सिनेमा घरों में ही जाकर देखेगी। भैया क्यों देखेगी ओटीटी प्लेटफॉर्म पर, यानी कि भैया छोटा सा डिवाइस पर। तो वाकई में ऐसी फिल्मों को सिनेमा घरों में ही देखने का एक अलग मजा होता है मेरे भाई। तो दोस्तों आप अपने कमेंट के माध्यम से हमें जरूर बताइएगा कि क्या लगता है YODHA बॉक्स ऑफिस पर आएगा, तहलका मचाएगा, पब्लिक के दिलों पर छा जाएगा कि नहीं, अपने कमेंट के माध्यम से हमें जरूर बताइएगा। तो बॉलीवुड से जुड़े और भी कई सारे खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल यानी कि VIRAL NEWS JUNCTION को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और हमारे अपडेट्स को जानने के लिए बेल आइकन को जोर दबाइएगा।